नमस्कार आप सभी को। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे अब तक की जो सबसे बड़ी वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है, स्पेशली आपके लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में या फिर एज ए लाइब्रेरियन। इसके अलावा भी यहाँ पर टीचिंग स्टाफ की, नॉन टीचिंग स्टाफ की, दोनों की ही यहाँ पर वैकेंसी है, टीचिंग स्टाफ और नॉन टीचिंग स्टाफ। अब यहाँ पर हम बात करें कि ये वैकेंसी कहाँ पर किस तरह से आई है और गवर्नमेंट जॉब है नहीं है, पूरी बात हम इस वीडियो में देखेंगे। हर एक चीज़ को क्लियर करते हुए चलेंगे। साथ में अगर आपने अभी तक लाइब्रेरियन टेलीग्राम चैनल, इसके अलावा वेरियस जॉब्स के लिए जो टेलीग्राम चैनल्स हैं उनको अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको जो है ये देखना है कि ये जो वैकेंसी आई है ये आपके जो एकलव्य आवासीय मॉडल स्कूल है जो कि ट्राइबल एरिया के अंदर बनाए गए हैं, तो यहाँ पर आपकी वैकेंसी है national education society for tribal students. EMRS की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आ जाना है, होम पेज पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है जो रिक्रूटमेंट सेक्शन पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ये जो recruitment rules for EMRS staff, और इसके अलावा व्यू और डाउनलोड, ये आपका यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे। अब हम देख लेते हैं कि वैकेंसी के बारे में क्वालिफिकेशन क्या है, कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है। सेकेंड ऑफ जून को ये नोटिफिकेशन यहाँ पर आया है। नोटिफिकेशन है आपके वेरियस पोस्ट के लिए, जहाँ पर प्रिंसिपल से लेकर के टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी है और ये आपके एट नंबर पर लाइब्रेरियन की पोस्ट है। इसके अलावा काउंसलर की, स्टाफ नर्स की और ड्राइवर की, कुक की, मतलब एक जो हम बात करें जो वैकेंसी है आपकी नॉन टीचिंग स्टाफ में भी काफ़ी सारे ऐसे वैकेंसीज है जो काफ़ी सारी क्वालिफिकेशन, एक तो आ, बात करें जो आपकी टेंथ एट्थ से शुरू होकर के, इसके अलावा अगर हम बात करें टीचिंग स्टाफ में प्रिंसिपल तक आपकी वैकेंसी है। अब यहाँ पर आपकी जो टोटल पोस्ट है थर्टी एट थाउजेंड प्लस की ये वैकेंसी आने वाली है और ये आपकी अपकमिंग एक वैकेंसी है। शॉर्ट जो टाइटल यहाँ पर मेंशन किया गया है ये आपके रूल्स हैं जो कि Eklavya model residential school और रिक्रूटमेंट रूल्स के अंदर रहेंगे। ये, ये आपका इस साल का है। नीचे हम स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर ये सभी यहाँ पर पे स्केल वगैरह क्या रहेगा, दो साल का प्रोबेशन आपको कंप्लीट करना होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की हुई है। इसके अलावा हम सीधा चलते हैं इनकी क्वालिफिकेशन पे, इसी में ही आपको क्वालिफिकेशंस मिल जाएगी। सबसे पहले शुरू होता है प्रिंसिपल की क्वालिफिकेशन कहाँ से शुरू होती है, तो यहाँ पर आपकी जो प्रिंसिपल की क्वालिफिकेशन को लेकर के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अदर रिक्वायरमेंट है तो यहाँ पर मेंशन की हुई है। एक बार हम सीधा देख लेते हैं लाइब्रेरियन की क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो यहाँ आपका आपको जो मिलेगा लाइब्रेरियन सर्च कर लीजिएगा इसमें, और नेक्स्ट पोस्ट का नाम यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, पर पोस्ट रहेगी आपको तो टोटल जो आपकी ये जो एकलव्य स्कूल है वो कितनी है सेवन फोर्टी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि अगर आपके 740 पोस्ट जो आपको देखने को मिलेगी, इसके अंदर लाइब्रेरियन की जो कि काफ़ी बड़ी यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। क्लासिफिकेशन हम बात करें ग्रुप बी की पोस्ट है, लेवल सेवन का आपको पे यहाँ पर देखने को मिलेगा, पे लेवल पे मैट्रिक्स। इसके अलावा यहाँ पर हम देखिए एज लिमिट क्राइटेरिया जो है आपका जो फिफ्टी थर्टी फाइव ईयर्स है, इसके अलावा up to fifty five years for E M R S employees. Age relaxation रहेगा S C, S T, O B C and other categories के लिए। एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन जो रहेगी वो है आपकी degree in library science from a recognise institute and university. पहला आपका डिग्री है, इसके अलावा अगर आपके पास वन ईयर डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। इसके अलावा working knowledge in English and Hindi और रीजनल लैंग्वेज। रीजनल लैंग्वेज का मतलब है क्योंकि आपको पता है कि ये जो आपके एकलव्य जो मॉडल स्कूल बनाए गए हैं, मान लो अगर राजस्थान में होते हैं तो राजस्थान का जो ट्राइबल एरिया है उदयपुर से नीचे इधर बांसवाड़ा डूंगरपुर, तो वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है। इसके अलावा जैसे यूपी के अंदर है या फिर और कहीं अलग, तो वहाँ की आपकी जो एक जो रीजनल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए। तो ये चीज़ ज़रूर है क्योंकि वो वहीं की स्कूल है या फिर वहाँ के जो बच्चों को टारगेट वो कर रही है स्कूल। नेक्स्ट यहाँ पर है जो ये बाकी जो अदर एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, अदर इंस्ट्रक्शन आपको दिए हुए हैं, प्रोबेशन की बात हमने कर ली है। अब इसके नोटिफिकेशन अभी आपने आ, कुछ दिनों पहले भी देखे होंगे, काफ़ी बार आते रहते हैं अलग अलग स्टेट से ये कि कोई पहले जैसे कॉन्ट्रेक्चुअल भी आपको देखने को मिलती थी, तो स्टेट वाइज भी आपकी जो नोटिफिकेशन निकलते रहते हैं इनके, तो ये आपके रूल्स तो आपके जो है रिलीज़ हो चुके हैं, जो कि Eklavy Model School के लिए रहेंगे, सभी पोस्ट के लिए आ गए हैं, इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ। अब आपको इसका जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है कि कब से फॉर्म फिलअप होंगे और आपका जो एग्जामिनेशन का जो पैटर्न रहेगा, स्कीम रहेगी, वो आगे आपको देखने को मिलेगी। तो ये आपका यहाँ तक क्लियर हो चुका है कि आपको आगे वैकेंसी देखने को मिलने वाली है जो कि आपके एकलव्य आवासीय जो मॉडल स्कूल है वहाँ पर। तो बिल्कुल अपनी तैयारी जो है आप ज़रूर तैयार रखें, अपनी डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट करके रखें जैसे ही नोटिफिकेशन आपका रिलीज़ होगा, क्योंकि आपकी एक टाइप ऑफ अपकमिंग वैकेंसी है। इसके अलावा अगर हम बात करें इन दिनों कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर एन वी एस से वैकेंसीज आ रही हैं या आपकी जे एन वी की जो नोटिफिकेशन है, जैसे एक जे एन वी दो तीन स्टेट को कवर कर रहा है, तो इन दिनों दो आपके जे एन वी है। एक तो आपका जो एन वी एस पटना की तरफ से, जिसमें कि बिहार, झारखंड और बंगाल, वेस्ट बंगाल कंप्लीट हुआ है। इसके अलावा जयपुर ने नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है, राजस्थान का, हरियाणा का, दिल्ली का, तो वो आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। उसकी पटना की दस तक लास्ट डेट है, इसकी बारह तक है।
और टेलीग्राम पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहते हैं। इन दिनों जो भी ऑनगोइंग वैकेंसी है, काफ़ी सारे नोटिफिकेशन आपके मई के अंदर रिलीज़ हुए हैं, उनके अभी ऑनगोइंग एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे हैं, तो उनको आप ज़रूर चेक कर लेना। आपको जो चैनल पर चले जाना है, वहाँ पर आपको जो वीडियोज़ मिलेंगे उन्हीं के थंबनेल पर आपको लास्ट डेट मिल जाती है। तो अभी लास्ट डेट जिनकी नहीं निकली है उन वीडियोज़ को आप देख सकते हैं, उनमें जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसको आप अच्छे से एक बार रीड आउट करें। अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप उनमें ज़रूर अप्लाई करें। इसके अलावा कोई जैसे कि फेक वैकेंसी या फिर कोई वैकेंसी जेन्युइन नहीं है, उसके बारे में एक बार हम खुद से भी वेरीफाई करते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको शेयर की जाती है। जैसे इससे पहले भी अभी जो एक वैकेंसी आई थी एनटीए के थ्रू ही उसका फॉर्म फिलअप होने थे, लेकिन मैंने शेयर नहीं की थी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एक फ़ी वहाँ पर चार्ज की जा रही थी, काफ़ी सारे चैनल्स पर आई थी, बट फिर भी मैंने यही बोला था कि ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको अप्लाई करना है नहीं करना। तो इस तरह से आपको आ, कुछ एक गाइडेंस मिलती रहती है। बाकी एक बार खुद से भी आप वेरीफाई करें, एक हमारे स्तर पर हम वेरीफाई करते रहते हैं, लेकिन आप एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पर किसी भी वैकेंसी की वहाँ से वेरीफाई कर ले, नोटिफिकेशन को ठीक से पढ़े, फिर उसके बाद अगर आपको लगता है वहाँ पर अप्लाई करने का तो आप ज़रूर अप्लाई करें। नियर बाई वैकेंसी जैसे कि प्राइवेट स्कूल की, वो भी आपको चैनल पर मिलती रहती है, उनको भी आप चेक कर सकते हैं। टेलीग्राम पर शॉर्ट नोटिफिकेशन आते रहते हैं और वहाँ पर पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं, स्पेशली केवल और केवल लाइब्रेरी साइंस फील्ड के। तो आप भी जुड़ सकते हैं। ग्रुप भी बनाया गया है, ग्रुप में आप जो है और भी आपको जैसे इंटरेक्शन करना हो, कुछ चीज़ें पूछनी हो और सेलेक्टेड कैंडिडेट्स भी जुड़े हुए हैं, उनसे भी आप डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ एनटीटी का टेलीग्राम चैनल भी सेपरेट बनाया हुआ है, अलग अलग जो पोस्ट अगर हम बात करें वैकेंसी वाइज चैनल्स दिए गए हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वैकेंसी का मतलब आप समझे कि जैसे कि एनटीटी की वैकेंसी है, लाइब्रेरियन वैकेंसी है, इस तरह से वैकेंसी एक पोस्ट नहीं है। अब यहाँ पर हम देखेंगे नॉन टीचिंग वैकेंसी आपको जो देखने को मिलती रहती है वो आपको nexamhive पर मिल जाएगा। लिंक आपको दिया हुआ है सभी के सभी टेलीग्राम चैनल्स के, और ये आप जो है विजिट कर सकते हैं। जो EMRS की हमने ऑफिशियल वेबसाइट देखी है, वहाँ पर रिक्रूटमेंट सेक्शन पर जाकर के आपको ये चेक कर लेना है। Thank you. आज के वीडियो में इतना ही। फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में।